नमस्कार, आर BHARATA TV channel में स्वागत है आपका और मैं हूं आपके साथ शमा प्रवीण, जहां बिहार से जुड़ी हर छोटी बड़ी खबर दिखाते हैं आपको, जन सरोकार से जुड़े मुद्दे भी उठाते हैं। तो चलिए देखते हैं आज की कुछ खबरें, लेकिन उससे पहले सब्सक्राइब करें।
नमस्कार, देख रहा है इंडिया, बोल रहा है मीडिया में आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं आर BHARATA TV चैनल, मैं हूं आपके साथ अक्षय बटन जेपी। इस वक्त मैं रोहतास जिला के बिक्रमगंज अनुमंडल में उपस्थित हूं। जैसा कि आपने देखा है कि बिक्रमगंज में नौ निर्वाचित वार्ड पार्षद, सभापति, उपसभापति हुए हैं और कल शपथ था और शपथ के बाद आज मैं पुनः नौ नंबर वार्ड में अभी पहुंचा हूं। और नौ नंबर वार्ड में आप जैसे कि देख रहे हैं कि नली के कुछ सफाई के कार्य लगा हुआ है। इसके बारे में मैं कुछ जानकारी लेने का प्रयास करूंगा ताकि ये लोग जो हैं सफाई कर्मी हैं और यहाँ पर कुछ जनता है और यहाँ पर वार्ड के पुत्र बैठे हुए हैं जो कि मैं इनसे जानकारी लूंगा और ये हमें कुछ जानकारियाँ देकर के इधर आइए। सबसे पहले अपना परिचय दे दीजिए।
हम वार्ड नंबर नौ के रामझारो देवी प्रत्याशी के पुत्र हैं, जो कल मेरी मम्मी का शपथ हुआ है और वहीं हम कल से आज से चार्ज मुझे मिला हुआ है।
हाँ।
हम अपने वार्ड में देख रहे हैं कि इतना हम लोग का बिक्रमगंज सत्ताईसों वार्ड में नौ नंबर वार्ड जो है, काम हो या सफाई हो, सबसे पिछड़ा हुआ है। जो हम चाहते हैं कि हमारे तरफ से प्रयास कर रहे हैं कि नंबर वन बने बिक्रमगंज में, सफाई का हो या नली गली का विकास का हो।
शपथ इन लोगों ने कर लिया है कि हम जो भी काम करेंगे जिम्मेवारी पूर्वक करेंगे और ईमानदारी पूर्वक काम करेंगे। और अभी आपने देखा कि यहाँ पर सफाई के काम लगा हुआ है, सफाई लोग कर रहे हैं यहाँ पर, ये दृश्य मैं दिखला रहा हूँ आपको। और इसके बाद ये बताइए कि आपके ही वार्ड में कई एक सालों से नल के जल घोटाला हो गया, ये मालूम है या नहीं है?
हाँ, ये पूरी तरह से जानकारी है। हम जब वार्ड नहीं भी थे, मेरी मम्मी थी, तो इस पर हम आवेदन दे रखे थे, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हो रहा था।
अच्छा।
कार्यपालक का कहने का यही मतलब था कि आप दल नेता हुए हैं, उनके कहने से हम तो नेता तो अब बन गए हैं।
अच्छा अच्छा। जी।
नेता बने तो सबसे पहला काम मेरा रहेगा जो नल जल योजना में आज तक पानी नहीं आया है, इसका पूरा बिल का जो निर्गत है वो नगर परिषद से हो चुका है, जो पूरा किसी भी तरह से करके हर घर में जल पहुंचाना है नल का और स्वच्छ पहुंचाना है मुझे।
हम्म।
एक और चीज़ रही बात, हमारे वार्ड में अनुमंडल हॉस्पिटल है, पूरा बिक्रमगंज क्षेत्र का है, उसमें इतना लापरवाही है, इतना लापरवाही, हम कई बार जाके देखे हैं वार्ड बनने से पहले, बहुत सारे लापरवाही। डॉक्टर तो हैं लेकिन टाइम पे कोई बैठता नहीं है, सारे अपने अपने प्राइवेट क्लिनिक पे बैठते हैं,
परंतु वहाँ पर जानकारी लेने के बाद में ये बताते हैं लोग वहाँ के कुछ वार्ड हॉस्पिटल के लोग कि यहाँ पर डॉक्टर हैं, डॉक्टर बैठते हैं, परंतु यहाँ पर व्यवस्था नहीं है।
बैठते व्यवस्था नहीं है। उस व्यवस्था के बारे में कल हमारी प्रभारी साहब से बात हुआ था और मैनेजर से भी बात हुआ था। उन्होंने हमें आश्वासन दिया है कि हर संभव उन्होंने डीएम को भी शायद लिख के दिया है डॉक्टर के बारे में कि ये टाइम से नहीं बैठते हैं, और जो यहाँ के प्रभारी है थोड़ा सा उनमें कमियाँ हैं कि वो टाइम से नहीं आते हैं।
हम्म।
वो भी बोले कल आश्वासन मुझे दिया है कि नहीं, हम कोशिश करेंगे कि हम भी टाइम से आएँ और स्टाफ को भी टाइम से लगाएं। और जो अल्ट्रासाउंड मशीन यहाँ से उठ के गया है उसके लिए अभी वो लेटर हमें दिखाए हैं कि हम हर संभव प्रयास करेंगे कि वो मशीन दोबारा से यहाँ चलाए और यहाँ के जो गरीब जनता है उनको भलाई हो।
हम्म।
जैसे कि बिक्रमगंज में भी अल्ट्रासाउंड करने में मैक्सिमम 700 से 1200 रुपया लोग लेते हैं, लेकिन जब हॉस्पिटल में हमारे आ जाएगा तो यही निःशुल्क उनको व्यवस्था मिलेगा।
बिल्कुल आपने सोच देखा, एक वार्ड पुत्र के सोच को आपने देखा है और ऐसे ऐसे सभी वार्ड जो है, सत्ताईस वार्ड है ना, सत्ताईसों वार्ड के अगर वार्ड पार्षद ऐसा हो जाए, यहाँ के उप चेयरमैन ऐसा हो जाए, यहाँ के सभापति ऐसा हो जाए, ऐसा सोच सब लोग में हो जाए, तो लगता है कि हमारे विक्रमगंज का अनुमंडल हॉस्पिटल एक सदर हॉस्पिटल जैसा व्यवस्था देगा।
सत्ताईस वार्ड है बिक्रमगंज में।
बस एक नहीं,
बात सही है। आज उसी के लिए हम माननीय अध्यक्ष महोदय जी के पास हम जा रहे हैं। अपने गांव के वार्ड पार्षदों को हम बोले हैं कि ये वार्ड से उठ के देखना है, क्योंकि ये पूरे अनुमंडल का हॉस्पिटल है, पूरे अनुमंडल भर के लोग यहाँ आते हैं और जो भी आएगा अगर गांव में इस तरीके की व्यवस्था नहीं रहेगा, अगर मिलेगा उनको तो वो गदगद रहेंगे यहाँ पे। तो पांचों वार्ड पार्षद को लेके आज हम माननीय अध्यक्ष महोदय जी के पास में और उपाध्यक्ष के पास में जाएंगे इसके लिए कि प्रभारी साहब चार तारीख को मीटिंग रखे हैं हॉस्पिटल का, कि आप लोग आइए, हम बात करते हैं अपने स्टाफ से भी और आप लोगों से भी। तो इसके लिए हम अपने तरफ से उनके आग्रह लेकर जाएंगे कि आइए देखिए हमारे हॉस्पिटल में क्या हो रहा है, और साथ के साथ हम अपने वार्ड को भी थोड़ा सा घुमाना चाहेंगे उनको कि पहले देखिए क्या है, लेकिन अब स्थिति वैसा नहीं रहना चाहिए, क्योंकि देखिए हम लोग बेरोजगार स्टूडेंट हैं और पूरे दिन हमें यही काम है, इसी के लिए हम वार्ड में आए हैं कि हमें अपने वार्ड को स्तर को ऊंचा लेके जाना है, पूरे बिक्रमगंज में लेके जाना है। इसके लिए देखिए हमारे वार्ड में कुछ ऐसे भी स्टूडेंट हैं जो बहुत गरीब है, जैसे इंटर में पढ़ रहे हैं या कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, वो कॉपी का या बुक का खर्चा उनके माता पिता वहन नहीं कर पा रहे हैं। तो उसके लिए हम कोशिश करेंगे कि अपने घर से चाहे जो भी हो, चंदा चंदा लगा के या जैसे भी हो दोस्त मित्र से एक लाइब्रेरी खोलने का हम कोशिश कर रहे हैं। वो लाइब्रेरी हमारे अनुमंडल हॉस्पिटल के पीछे जो फील्ड है गोवर्धन जी का, वहाँ पे सामुदायिक भवन बना हुआ है। पहले तो उसको हम जाके कल से रिपेयर का काम करवा रहे हैं और वहीं पे सारा बुक रहेगा। और कोशिश करेंगे कि सारे जितने भी वार्ड के हो या हमारे गांव के हो या बिक्रमगंज क्षेत्र के जो भी इच्छुक लड़के हों, उनको इंटर का और ग्रेजुएशन का और कंपटीशन जनरल जैसे बिहार पुलिस, एसएससी, जीडी और बैंक की ये सारी बुकें रखा रहे। वहाँ पे आए लड़का हो या लड़की हो, उनका पूरा लाइटिंग का व्यवस्था मिलेगा। इसके लिए भी हम अध्यक्ष महोदय से कोशिश करेंगे कि हमारे बात को सुने और यहाँ पे लाइट का जो व्यवस्था है फील्ड में कर दे कि कभी भी देखिए हमारे गांव की बहुत सी लड़कियां हैं जो बिहार पुलिस के लिए या कोई भी तैयारी के लिए जीडी के लिए दौड़ने दौड़ने जब जाती है, घर से निकलती है, तो उनको एक आदमी को देखना पड़ता है कि भैया या पापा हमें करीवा बाल पर लेके चले, चाहे यहाँ लेके चले या चाहे वहाँ लेके। लेकिन हम लोग के गाँव में वो सुविधा है जहाँ उनको मुहैया कराया जा सकता है, वो लड़की घर से अकेले निकले और जाके फील्ड में दौड़ ले, लेकिन थोड़ी सी लापरवाही की वजह से वो उस चीज़ से वंचित है। उस चीज़ को हम दूर करने की कोशिश करेंगे। अपने वार्ड पार्षदों से भी, गांव के जितने भी लोग हैं सबसे दो दो लेबर मांगे हैं हम कि आके फील्ड की जो भी सफाई है, जो वार्ड पार्षद नया बने हुए हैं उनसे दो दो लेबर उनके वार्ड से मांगे हुए हैं केवल दो घंटे के लिए कि लाइए, क्योंकि फील्ड जो हमारा एक का नहीं है वो पूरे गांव का है और वहाँ साफ सफाई होगा तो पूरे गांव का जो बच्चे हैं या लड़कियां हैं सबसे पहले तो उनको मन से डर दूर हो जाएगा कि नहीं यार अब तो किसी को लेके जाना नहीं है, घर से निकलेगी फील्ड में जाएगी नहीं धड़क दौड़ेगी।
किन से लेबर मांगे आप?
अब उनको करीवा बाल का हो या कहीं और का हो चक्कर तो नहीं लगाना पड़ेगा, टाइम की बचत होगी। वो अपना एक घंटा आने जाने का जो टाइम उनका वेस्टेज और अपना कहीं स्टडी में लगा सकती है।
हमारा ये कोशिश रहेगा।
चलिए, अभी हमारे साथ जुड़ चुके हैं सुधीर कुमार, इनकी माँ यहाँ के नौ नंबर वार्ड के नौ निर्वाचित वार्ड हैं और अभी पहला बार इन लोगों ने वार्ड बना है। ये अभी साफ साफ ये बताएं आर BHARATA TV चैनल के माध्यम से कि हम यहाँ के कमियाँ के एप्लीकेशन द्वारा, सूचना द्वारा <clears throat> कार्यालय तक पहुँचाए, लेकिन उस वक्त इनको लोग नेता कहते थे, परंतु अब पहले तो इनके हाथ में अधिकार नहीं था, अब अधिकार मिल चुका है। अभी तो कार्य प्रथम दिन है, दिखला रहे हैं, आगे पाँच वर्षों तक इनका कार्य कैसा रहेगा नहीं रहेगा ये यहाँ के लोग मुझे बताएंगे। नया वीडियो क्लिक करा।
है।
विपिन, विपिन।
क्या हो रहा है? इनका तो काम है।
अभी हमारे साथ एक चाचा जुड़ चुके हैं, मैं इनसे कुछ जानकारी लूंगा। अभी आपके वार्ड में पहले के अपेक्षा एक नए वार्ड आए हुए हैं और अभी तो पहला दिन है, कार्य चल रहा है, क्या उम्मीद है कि पाँच वर्षों तक ईमानदारी पूर्वक कार्य करेंगे? छोड़ दीजिए।
करेंगे तो ठीक है, हम देखेंगे इनको क्या करते हैं, करेंगे या ना करेंगे वो भी हमको चुनना है आगे चलकर।
हाँ। जी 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 हाँ। जी। रिजल्ट आपके हाथ है।
जी हाँ, रिजल्ट तो जनता के हाथ।
चलिए, इन्होंने भी कह दिया कि कार्य करेंगे तो ठीक है, नहीं करेंगे तो नया बनाया जाएगा, बात है ना। अब जनता को शिकायत नहीं चाहिए, जनता को वो बात नहीं सुनना है कि पहले के वार्ड क्या किए, क्योंकि आप जब यहाँ पर आए हैं तो आप क्या करेंगे ये अब जनता देखना चाहती है। अभी नौ नंबर वार्ड के एक व्यक्ति मेरे साथ और जुड़ चुके हैं, मैं इनसे कुछ जानकारी लेने का प्रयास करूंगा। क्या नाम पड़ता है?
रवि रंजन कुमार।
अभी नौ निर्वाचित वार्ड आपके मतलब वार्ड नंबर नौ में आए हुए हैं और कार्य अभी प्रथम दिन ये कार्य देखा रहा देखा जा रहा है सफाई का, क्या ये हर वक्त यहाँ पर होता रहेगा?
होता रहेगा या नहीं होता ये तो हमें पता नहीं, लेकिन अभी पूर्ण विश्वास है कि ये बहुत बेहतरीन करेंगे।
अच्छा।
इनका नेचर से भी बहुत बढ़िया है।
नवयुवक यानी नए उम्र के एक वार्ड के पुत्र हैं जो कि अपनी जिम्मेवारी को संभाले हैं और यहाँ की जनता को विश्वास है कि ये नवयुवक हैं तो कार्य जरूर करेंगे, क्योंकि इन्होंने <clears throat> हर समस्याओं को देखा है और समस्याओं का आवाज़ उठाने के लिए इन्होंने दफ्तर तक पहुंचा है, उस ऑफिस तक पहुंचा है। इनके बातों को नहीं सुना जाता था, लेकिन जनता के बीच में इन्होंने अपना बात को रखा और जनता ने पूर्ण विश्वास करके इनको वार्ड बनने का एक मौका दिया और इनके मम्मी को जिताया। बात सही है ना? आप क्या अपील करना चाहते हैं और तमाम वार्डों से?
बात तो सही है। एक तमाम वार्डों से या अपने वार्ड की जनता से एक ही चीज़ अपील करेंगे कि जो भी उनकी समस्या हो, चाहे रात हो या दिन हो, वो कभी भी हमसे डायरेक्ट आके मिल सकते हैं या हमें अपने घर पे बुला सकते हैं। सबके पास में अपना नंबर बांट दिए हैं, जब भी समस्या हो, जो कोई भी समस्या हो, हम उनके लिए रात हो या दिन हो खड़े हैं,
रात हो या दिन हो खड़े हैं और इसी बात पर ये अड़े हैं।
खड़े हैं।
मेरा यह प्रयास कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज तक के लिए इतना ही, फिर नए नोटिफिकेशन लेकर के मैं फिर आपके साथ हाजिर हूँ। मैं हूँ विपिन कुमार के साथ अक्षय बच्चन जेपी रोहतास से। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।